हम तो पहले बार आज में लक्री के चूला का रोटी खाएंगे ममी हैंदा हाँ हाँ वेलकम बेक टो मैं योटिप चैनल तो दोस्तों आप सभी को फिर से और नहे वीडियो में स्वागत हैं तो दोस्तों इधर आप देख सकते हो जो हम लोग उने कन में चूला बनाया ममी आप किसीघम काट रहे हैं जोट शेख सुनें नहीं देगा केप्सिकम काट रहे हैं दोस्तों काट जा रहा है कि हुआ है कि है कि दोस्तों यह डर्श्ट भी नहीं है ना मम्मी आटा निकाली है और इसमें भी नमक डाल रहे हैं तो आज में लोगों का चुना में ब्रेक्फेस्ट बनेगा है ना मम्मी यह हुआ नया चुला भें है नया चुला भें प्रेकपांच बनेगा तो दोस्ते भी इसमे दोस्ता भी अपे आटा में पानी डाला जाएगा हुआ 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 है हुआ है जाए हुआ आज यह जाए तो दोस्ता भी मम्मी रोटी को बेल रहे है चंदा मामा जैसे बेल रहे है अगर यह गोल होगा गोल होगा दोस्ता देख सकते हो आज हमनों का पहला ब्रेक्फश्ट चुला में बनेगा यहां पर है कैपसिकम और यहां पर ममी रोटी बेल रहे हैं यह रोटी का गोला है तो बहुत ही मज़ेदार आज होने वाला है खाना अज ठंडी भी है आप देख सकते हो पुरा शुरज भी नहीं हो गया है कि अब जला रही है इसमें के डाल रहे हैं अभी केरोसीन और तो दोस्तों अभी हम लों का चुला का सुभाड़ हो गया इसमें नमक डाल दिया गया है अब यहां पे हल्बी पाउडर डाला जा रहे है तो दोस्तों अब इसको अच्छे से दूस्ते भी हम देख सब्सक्राइब स्वादिश्ट लग रहे हैं दोस्तों इसको मीडियम फ्लेम में हम लोग पका रहे हैं मतलब इसका आच्छ थोड़ा कम दिया गया है यहां पर देख सकते हैं इसको बीच बीच में आप लोग हिलाते जाएगे वर्ना कडाई पर यह लग जाएगा तो इसका में हम लोगा स्वाइब हो गया है अब दोस्तों के दोस्तों बैठेंगा तवा तो दोस्तों हम लोग बूका रोटी बन रहे है तो दोस्तों रोटी बन रहे है तो दोस्तों हम लोगों का रोटी जल यह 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 पर यह रोटी बन गए हम लोगों का तो दोस्तों हम तो पहले बार राज में लक्री के चूला का रोटी खाएंगे ममी तो दोस्तों हम मेरा जनम के बाद में अभी रोटी खाएंगे तो दोस्तों अभी हम लोगों का केप्सी का मोब रोटी बन गया अभी हम लोग खाएंगे इसको तो दोस्तों अभी ममी खाके बताएगी कैसा लग रहा है अब बहुत श्वादिश्टा है आप देश्टी का खाना है ना टेस्टी गवा दोस्तों लगडी का खाना है टेस्टी वह ममी बता रही है अब देख सकते हो दोस्तों आज का मोगों का कुकिंग का यह वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट में बताएगा अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा तो दोस्तों मिलते हैं अगले और एक नए वीडियो में तब तक की लिए गुड़ बाई